अस्सलाम डियर स्टूडेंट्स, I hope कि लास्ट लेक्चर आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ आया होगा। आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं डोजेज फॉर्म्स, राइट। pharmaceutics का टॉपिक dosage form में हम लोग पहले पहले पढ़ेंगे अबाउट syrups। अगर हम लोग डोजेज फॉर्म्स की बात करें तो syrup is the simplest form of dosage form, ठीक है। dosage form क्या होती है? आपकी दवा की तैयारशुदा हालत, ठीक है। आप लोग कहते हो उसके अंदर syrups को बनाना सबसे ज़्यादा आसान होता है, ठीक है। और इसके अलावा ये सबसे ज़्यादा सिंपलेस्ट फॉर्म है आपके dosage form की, ठीक हो गया। syrups डेफिनेशन देखें तो हम लोग कहते हैं syrup जो होती है वो sweet होती है, viscous है, concentrated aqueous solution of a sugar sucrose और sugar substitute in water और any other suitable vehicle, right. यानी कि syrups जो हैं वो मीठे होते हैं, viscous गाढ़े होते हैं और concentrated aqueous solution है ये, ठीक है। यानी कि गाढ़ा एक्वस solution है ये, किसका? ऑफ अ sugar sucrose का, ठीक है। और इसके, इसका कोई भी मुतबादिल भी हम लोग इसका, अ, इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी कि इसका कोई अल्टरनेटिव इस्तेमाल करते हैं sugar-substitute, यानी कि शुगर हम लोग sucrose नहीं इस्तेमाल करेंगे, हम लोग उसका कोई, कोई अल्टरनेट इस्तेमाल कर लेंगे, यानी कि उसकी, उसकी जगह कुछ और चीज़ इस्तेमाल करेंगे। और उसको हम लोग हल किस में करते हैं? इन वाटर, पानी के अंदर, या फिर कोई भी दूसरा सूटेबल मुनासिब किस्म का व्हीकल, ठीक है, यानी कि जिसके ज़रिए हम लोग अपनी दवा को एडमिनिस्टर करेंगे, ठीक है, यानी कि बॉडी के अंदर लेकर जाएंगे, व्हीकल कहलाएगा। फिर हम लोग कहते हैं with और without added flavoring agents and medicinal substances. हम लोग कभी कभार तो flavoring agents यानी कि जायका और खुशबू देने वाले एजेंट्स इस्तेमाल करते हैं, यानी कि शामिल करते हैं, और कभी कभार नहीं करते, without added, right. And medicinal substances, medicinal substances को भी कभी कभी हम लोग डालते हैं और कभी कभी हम लोग simple syrups या फिर हम लोग कहते हैं कि नॉन medicated syrups तैयार करते हैं, राइट। अब अगर हम लोग इसके टाइप्स की बात करें तो it is of three types. एक simple syrup आ जाती है, एक medicated syrup और एक आ जाती है आपके पास flavoured syrup, ठीक हो गया। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं simple syrup की। Simple syrup में क्या होता है कि आप लोग प्योरीफाइड वाटर के अंदर आप लोग sucrose को ऐड करते हो, शुगर आप लोग शामिल करोगे, ठीक है, और उसका एक सॉल्यूशन बना लोगे, यानी कि महलूल बना लोगे। आप लोग वाटर लेते हो एज अ सॉल्वेंट, शुगर लोगे या sucrose की बात कर रहे हो, sucrose लेते हो एज अ सॉल्यूट, और दोनों को मिलाकर एक शक्ल बनाकर आप लोग सॉल्यूशन तैयार करते हो and it is known as simple syrup. यहाँ पर हम लोगों के पास दो तरह के तरीके दिए गए हैं। एक आप लोग कहते हो कि अकॉर्डिंग टू BP तैयार करते हो और एक आप लोग तैयार करते हो अकॉर्डिंग टू USP। अगर आप लोग BP के मुताबिक तैयार करना चाहो तो it is 66.7% weight by volume, और अगर आप लोग USP के मुताबिक उसको तैयार करना चाहो तो it is 85% weight by volume. ये वेट बाय वेट होता है और ये वेट बाय वॉल्यूम होता है, राइट।
यानी कि आप लोग कहते हो अकॉर्डिंग टू BP तैयार करोगे तो 66.7 ग्राम आप लोग sucrose लेकर उसको 100 ग्राम वाटर के अंदर उसे हल करते हो, क्योंकि वेट बाय वेट है। और USP के अकॉर्डिंग अगर बनाना चाहते हो तो 85 ग्राम आप लोग sucrose लेकर 100 ml पानी के अंदर उसे हल करोगे, right. When purified water alone is used in making the solution of the sucrose, अब जब कभी खालिस पानी मीन अकेला इस्तेमाल किया जाए सॉल्यूशन बनाने के लिए किसका, sucrose का, तो प्रिपरेशन हमारी कहलाई जाएगी syrup और simple syrup. तो आप लोग इस प्रिपरेशन को नाम देते हो syrup का या फिर simple syrup का। और ये इस्तेमाल होती है, it is used as flavoring agent, यानी कि जायका देने के लिए, या फिर as a vehicle for the drugs, यानी कि ऐसी ड्रग्स जिसको हम लोग मीन पाउडर फॉर्म में है और हम लोग उसको ऐसे नहीं ले सकते, यानी कि पाउडर फॉर्म में नहीं लेना चाहते या नहीं ले सकते, तो हम लोग क्या करते हैं, इस व्हीकल का इस्तेमाल करते हैं। Simple syrup में उसको हल करेंगे और हम लोग उसको एडमिनिस्टर कर देंगे, यानी कि मरीज को दे देंगे। According to BP it is 66.7% weight by weight and according to USP it is 85% weight by volume. ठीक हो गया। Next one is medicated syrup. Medicated है तो इससे जाहिर हो रहा है कि इसके अंदर मेडिसिन आपकी शामिल होगी। ठीक है, आपके तो when aqueous preparation contains some medicinal agent, जब आपका aqueous preparation जो होगी यानी कि जो लिक्विड प्रिपरेशन है वो शामिल करेगी अपने अंदर किसी न किसी मेडिसिनल एजेंट का, किसी न किसी दवा का, यानी कि बीमारी के खिलाफ असर रखने वाली चीज़ का, तो the syrup is called as medicated syrup. तो ऐसे syrup को आप लोग नाम देते हो medicated syrup का। या फिर एक और डेफिनेशन के अकॉर्डिंग आप कहते हो solution of the medicated substance in which sufficient sucrose is dissolved to produce a syrup liquid, यानी कि ऐसा सॉल्यूशन आपके medicated सब्सटेंसेस का जिसके अंदर सफिशिएंट sucrose मिली हुई है, यानी कि जितनी आपको चाहिए पूरी पूरी sucrose उतनी आपने उसके अंदर शामिल की है, इस डिसॉल्व हल की हुई है, ताकि आप लोग syrup, लिक्विड syrup को आप लोग बना सको, प्रोड्यूस कर सको। ऐसे syrup को भी आप नाम देते हो medicated syrup का। ठीक हो गया। These are prepared by combining each of the individual components of the syrup. आप लोग इसको तैयार करते हो कंबाइनिंग मिलाकर, हर एक एक अज्जा को, इनफरादी अज्जा को आप लोग आपस में मिलाते हो syrup के और उसको तैयार करते हो। जैसा कि आप sucrose लेते हो, प्योरीफाइड वाटर ले लिया आपने, फ्लेवर्स ले लिए यानी कि जायका देने वाले या खुशबू देने वाले, coloring agents रंग देने वाले, थेराप्यूटिक एजेंट यानी कि आपका एक्टिव इंग्रेडिएंट जिसके, जिसको आप लोग बीमारी के खिलाफ इस्तेमाल कर रहे हो, एंड अदर डिजायरेबल इंग्रेडिएंट्स या फिर दूसरे मनचाहे इंग्रेडिएंट्स आप लोग शामिल करते हो, यानी कि लाइक विस्कोसिटी बढ़ाने के लिए, गाढ़ेपन को बढ़ाने के लिए आप लोग इस्तेमाल कर रहे हो, उन सबको एक एक करके आप लोग जोड़ते चले जाते हो, शामिल करते चले जाते हो और आप लोग syrup को तैयार करते हो।
They are employed in therapeutics, ये इस्तेमाल होते हैं, एम्प्लॉयड यानी कि इस्तेमाल होते हैं इन थेराप्यूटिक्स यानी कि बीमारी के खिलाफ। The medicated syrup consist of sucrose mixed with solutions of other substances. जो medicated syrup है इसके अंदर आप लोग sucrose को मिक्स करते हो सॉल्यूशन ऑफ अदर सब्सटेंसेस यानी कि आपके दूसरे सब्सटेंसेस के सॉल्यूशन के साथ आप लोग sucrose को ऐड करते हो। क्लियर हो गया? यानी कि simple syrup हमारी ऐसी syrup थी जिसमें हम लोग सिर्फ और सिर्फ पानी को इस्तेमाल कर रहे थे, वाटर इस्तेमाल कर रहे थे एज अ व्हीकल, और इसके अंदर हम लोग sugar syrup ऐड कर रहे थे। Medicated syrup के अंदर हम लोग मेडिसिनल एजेंट इस्तेमाल करते हैं other than syrup, other than sucrose and water, ठीक है। और इसके अंदर हम लोग दूसरे अज्जा भी शामिल करते हैं like flavouring agents, colouring agents, therapeutic agents and like viscosity agent, ठीक है, विस्कोसिटी एनहांसर्स। Then third हमारी टाइप आ जाती है Flavoured syrups या फिर non medicated syrup. Non medicated syrup है यानी कि इसके अंदर कोई भी मेडिसिन जो है वो शामिल नहीं होगी, ठीक है, नॉन मेडिकेटेड है। Flavoured syrup यानी कि ऐसी syrup जो कि आपके, आपके syrup को जायका दे या फिर खुशबू दे, ठीक हो गया। Syrups not contain medicinal substances but contains various pleasantly flavored substances. ऐसे syrup जो कि शामिल नहीं रखती कोई भी मेडिसिनल सब्सटेंस, लेकिन वो शामिल रखती है वेरियस बहुत सारे प्लेजेंटली खुशगवार जायकों को, ठीक है, जायका देने वाले सब्सटेंसेस को। ऐसे सब ऐसे syrups को आप लोग नाम देते हो Flavoured syrup का, ठीक हो गया। These syrups are added in the preparation of medicated syrups. ऐसी syrups को आप लोग इस्तेमाल कर, इसको आप लोग शामिल करते हो तैयार करने के लिए medicated syrup को, ठीक है। Medicated syrup बनाना चाहते हो, Flavoured syrup लिया आपने, उसके अंदर अपनी मेडिसिनल एजेंट डाल दो, थेराप्यूटिक एजेंट डाल दो, ठीक है, आपकी medicated syrup तैयार हो जाएगी। And use for masking the disagreeable taste of the medicinal substances. और आप लोग इसको इस्तेमाल करते हो मास्किंग छुपाने के लिए डिसएग्रीएबल यानी कि नाखुशगवार जायके को, यानी कि बदमज़ा जायका या कड़वा जायका या जस्ट जो आपको पसंद ना हो ऐसे जायके को छुपाने के लिए, अपने मेडिसिनल सब्सटेंसेस के ऐसे डिसएग्रीएबल टेस्ट को छुपाने के लिए आप लोग Flavoured syrup का या नॉन medicated syrup का इस्तेमाल करते हो। अब आपके पास यहाँ पे syrups कौन कौन से आ जाते हैं? एज फॉर एग्जांपल आप लोग बात कर रहे हो यहाँ पर कि आपने, आपके पास कोका syrup है, ठीक है, या फिर आप लोग कहते हो ऑरेंज फ्लेवर, ऑरेंज syrup आ जाता है, रसबेरी syrups आ जाते हैं, एटसेट्रा। चॉकलेट syrups ले लेते हो या फिर आप लोग लेमन syrup ले लेते हो, बहुत सारे syrups आ जाते हैं। फिर अब हम लोग बात करते हैं यूजेस एंड सिग्निफिकेंस की, ठीक है, हम लोग कहाँ कहाँ इसको इस्तेमाल करते हैं और इसके फ़ायदे क्या हैं। आप लोग syrups को इस्तेमाल कर सकते हो एज अ व्हीकल, ठीक है, जैसा भी हमने पढ़ा व्हीकल के तौर पर फॉर ड्रग सब्सटेंसेस।
फिर हम कहते हैं used as you syrups are used as flavouring agents, हम लोग उसको जायका देने के लिए या खुशबू देने के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं, फ्लेवर के लिए। यूज्ड एज स्वीटनिंग एजेंट, यानी कि मिठास पैदा करने वाला एजेंट के तौर पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। Syrups are used as demulcent, यानी कि नरम मुलायम करने के मकसद के लिए भी हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। Right, next one, syrups are used as diluting vehicles for water soluble agents, यानी कि हम लोग syrups का इस्तेमाल करते हैं जब कभी हम लोगों ने डाइल्यूट करना हो, ठीक है। Diluting vehicles for water soluble drugs, ऐसी ड्रग्स जो कि पानी में हल होती हैं, ऐसी ड्रग्स के लिए हम लोग क्या करते हैं, डाइल्यूटिंग व्हीकल्स के तौर पर भी, यानी कि पतला करने के लिए हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं अपने syrups को, ठीक है। फिर as masking agents for nauseous and irritative drugs, यानी कि ऐसी ड्रग्स जो कि मतली दिलाती हों या फिर इरिटेटिव हों, यानी कि बेचैनी या बेसुकूनी पैदा करती हों, ठीक है। तो ऐसी ड्रग्स का, का टेस्ट नोजियस, यानी कि जो भी मतली दिलाने वाली है, कड़वा जायका है या बदमज़ा जायका है, उसको हम लोग मास्क करने के लिए, उसको उसका जायका छुपाने के लिए हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं, राइट। इसके बाद हमारे पास आ जाते हैं syrups आर सिग्निफिकेंट, ये बहुत ज़्यादा मीन ये अहमियत का हामिल हैं। क्यों? क्यों? क्योंकि इजी टू एडमिनिस्टर, ये बहुत आसानी के साथ चिल्ड्रंस को दिए जाते हैं, ठीक है। आप लोग बच्चों को बहुत आसानी के साथ दे देते हो और ओल्ड पीपल को भी, यानी कि जो बूढ़े लोग हैं उनको भी आप लोग, जो बड़े बूढ़े लोग हैं उनको भी आप लोग इजीली दे देते हो, ये एडमिनिस्टर करने में आसानी होती है। फिर आप लोग कहते हो sucrose रिटार्ड्स ऑक्सीडेशन, ऑक्सीडेशन से ये रोकता है, रिटार्ड करता है, रोकता है, because it is partially hydrolysed into, into reducing sugars. ये रिड्यूसिंग शुगर में पार्शली हाइड्रोलाइज हो जाती है, टूट जाती है, ठीक है, और किस में फॉर्म में अपनी हालत को तब्दील कर लेती है, लाइक लेव्यूलोज और डेक्सट्रोज। आप लोग कहते हो levulose is the reducing form of is the is the reducing form of, uh, sucrose and dextrose is the reducing form of glucose, right? Dextrose जो है वो रिड्यूसिंग फॉर्म है ग्लूकोज की, और लेव्यूलोज ए नहीं आता इसमें, लेव्यूलोज जो है ये रिड्यूसिंग फॉर्म है फ्रुक्टोज की। जो sucrose है ये रोकती है ऑक्सीडेशन से, क्यों? क्योंकि ये पार्शली हाइड्रोलाइज हो जाती है, अपने आप को हाइड्रोलाइज कर लेती है रिड्यूसिंग शुगर में। जैसे ही ऑक्सीडेशन स्टार्ट होती है ये अपने आप को रिड्यूसिंग फॉर्म में तब्दील कर लेती है। फ्रुक्टोज होगी तो लेव्यूलोज में तब्दील हो जाएगी, ग्लूकोज है तो डेक्सट्रोज में तब्दील हो जाती है और ऑक्सीडेशन नहीं होने देती, ठीक है। फिर आप कहते हो strong solution of sucrose prevent decomposition by bacteria, fungi and moulds because of strong osmotic pressure which results in the dehydration of these organisms. अगर आप लोग स्ट्रॉन्ग सॉल्यूशन लेते हो sucrose का, यानी कि ऐसा सॉल्यूशन जिसके अंदर sucrose की क्वांटिटी ज़्यादा है, तो ये गलने सड़ने से बचा लेती है, डिकम्पोजिशन से बचा लेती है। कैसे? इनके कौन इसको गलने से, मीन कौन, अ, इसके ऊपर अटैक कर रहा होता है? अगर तो बैक्टीरिया, फंजाई, मोल्ड्स अगर इसके ऊपर अटैक कर रहे हैं तो इसकी इन चीज़ों से जो डिकम्पोजिशन हो रही है उससे ये रोक लेती है। कैसे? कि ये स्ट्रॉन्ग ऑस्मोटिक प्रेशर डेवलप करती है और ऑर्गेनिजम्स के अंदर से डिहाइड्रेशन पैदा कर देती है, ठीक है। ऑर्गेनिजम्स की डिहाइड्रेशन हो जाती है, पानी सारा बाहर आ जाता है उनकी बॉडी से और उनकी डेथ हो जाती है, ठीक है, जिसकी वजह से जो है ये बैक्टीरिया, फंजाई और मोल्ड्स हमारे syrups को नुकसान नहीं पहुंचाते। Last one, contain little or no alcohol, ये अपने अंदर शामिल रखते हैं थोड़ा सा या बिल्कुल भी नहीं अल्कोहल। अल्कोहल की मिकदार इसके अंदर या तो होती ही नहीं है, या तो होती ही नहीं है या फिर बहुत थोड़ी मिकदार होती है। इसके बाद आ जाते हैं components of syrups, यानी कि हम लोग syrups के अंदर कौन-कौन सी चीज़ें शामिल करते हैं। अभी हम लोगों ने पढ़ा था medicated syrups के अंदर हम लोग बहुत सारी चीज़ें शामिल करते हैं, like flavouring agent, coloring agents और दूसरे डिज़ायरेबल इंग्रेडिएंट्स, जिसमें मैंने कहा कि विस्कोसिटी एजेंट्स आ जाते हैं या स्टेबलाइजर्स या फिर हम लोग एंटी माइक्रोबियल या प्रिजर्वेटिव्स की बात कर लेते हैं, राइट। हम कहते हो mostly syrups, most syrups contains the following components in addition to the purified water and any medicinal agent present. ज़्यादातर जो syrups होती हैं वो अपने अंदर शामिल रखती हैं दर्ज ज़ैल अज्जा को, किसके साथ साथ, मीन इन एडिशन साथ साथ किसके, प्योरीफाइड वाटर यानी कि खालिस पानी के और मेडिसिनल एजेंट के होने के बावजूद वो दर्ज ज़ैल चीज़ों को अपने अंदर शामिल रखती हैं। As for example number one आप लोग बात करते हो sugar and sugar substitutes, या तो sucrose होगी या फिर उसका कोई भी नेमो बदल जो हम लोग इस्तेमाल करना चाहें, अल्टरनेट इस्तेमाल करते हैं उसकी जगह पर कोई और चीज़। सेकेंड वन एंटी माइक्रोबियल या प्रिजर्वेटिव का इस्तेमाल करते हैं जो कि हमारी दवा को माइक्रोबियल अटैक से बचा के रखती है या फिर ज़्यादा देर तक महफूज रखती है। नंबर थर्ड flavourants, खुशबू या जायका देने वाले अज्जा। नंबर फोर कलरेंट्स यानी कि रंग देने वाले अज्जा। नंबर फाइव स्पेशल सॉल्वेंट्स यानी कि जो हमारे मीन जो हमारे जितने भी इंग्रेडिएंट्स हैं उनको हल करने में मदद देते हैं, ऐसे सॉल्वेंट्स या सॉल्युबलाइजिंग एजेंट्स यानी कि हल करने में जो मदद दे रहे होंगे। थिकनर्स, थिकनेस नहीं थिकनर्स हम लोग इस्तेमाल करते हैं यानी कि जो हमारे जो हमारे syrups को गाढ़ा करने में मदद देते हैं। एंड स्टेबलाइजर जो कि अपनी हालत को देर तक बरकरार रखने में मदद देते हैं, ऐसे ऐसे एजेंट्स का भी हम लोग इस्तेमाल करते हैं। नंबर वन हम लोग बात करते हैं sugar and sugar substitutes यानी कि चीनी या मीन चीनी या फिर चीनी का कोई नेमो बदल। ज़्यादातर हम लोग क्या इस्तेमाल करते हैं, हम लोग sucrose इस्तेमाल करते हैं। Sucrose is the sugar most frequently, बहुत ज़्यादा मुतवातर तौर पर एम्प्लॉयड इस्तेमाल होने वाला मीन शुगर है किसके अंदर, syrups में। ठीक हो गया। It may be replaced by other sugars or substances such as sorbitol, glycerine, propylene alcohol, sorry propylene glycol, यानी कि हम लोग sucrose की जगह में भी रिप्लेस उसकी जगह ली जा सकती है by other sugar substances, sugars और सब्सटेंसेस, यानी कि हम लोग sucrose नहीं डालना चाहते तो हम लोग सॉर्बिटॉल भी डाल सकते हैं ग्लाइसरीन भी डाल सकते हैं और प्रोपाइलिन ग्लाइकोल भी डाल सकते हैं। या फिर आप लोग कहते हो कि आर्टिफिशियल स्वीटनिंग एजेंट्स का भी इस्तेमाल किया जाता है, like methyl cellulose, hydroxy ethyl cellulose या फिर इस जैसे दूसरी substances. These non sugars are use for syrups of diabetic patients, यानी कि हम लोग कहते हैं कि ऐसे नॉन शुगर सब्सटेंसेस जो होते हैं ये हम लोग इस्तेमाल करते हैं अगर तो हम लोग ने डायबिटिक पेशेंट्स के लिए syrups को तैयार करना हो। क्लियर हो गया। अब हम लोग कहते हैं कि dilute solution of sucrose support mould, yeast and other microbial growth, whereas the growth of such microorganisms is usually retarded when the concentration of sugar is 65% weight by weight और मोर। ठीक हो गया। मतलब ये कि हम लोग कहते हैं जो पतला सॉल्यूशन होता है sucrose का वो सपोर्ट करता है, ठीक है, यानी कि वो बढ़ावा देता है किसको, कि उसके अंदर syrup के अंदर मोल्ड, यीस्ट या दूसरे माइक्रोबियल ग्रोथ होना शुरू हो जाए। लेकिन ये जो ग्रोथ है ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की, ऐसे छोटे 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 जानदारों की, ये यूजुअली ये अमूमन रुक जाती है जब कभी कंसंट्रेशन ऑफ sucrose जो है वो 65% हो जाए, ठीक है, वेट बाय वेट, या फिर इससे ज़्यादा हो जाए, ठीक है, तो जो उसकी कान-, उसकी जो ग्रोथ है माइक्रो ऑर्गेनिज्म, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की वो रुक जाती है। But a saturated solution may lead to crystallization, लेकिन अगर हम लोग बहुत ज़्यादा चीनी डालना स्टार्ट कर दें कि सैचुरेटेड सॉल्यूशन बन जाए, ठीक है, हम लोग इतनी ज़्यादा उसके अंदर शुगर डाल दें कि हमारा जो syrup है वो सैचुरेटेड सॉल्यूशन हो जाए, तो क्या होगा, क्रिस्टलाइजेशन हो जाएगी, उसके अंदर क्रिस्टल्स बनना शुरू हो जाएंगे, ठीक है, यानी कि चीनी जमना शुरू हो जाएगी। फिर हम लोग बात करते हैं sucrose and, and other sugars give properly, give proper viscosity. जो sucrose है या फिर दूसरी शुगर्स, चीनी जो है वो देती है मुनासिब किस्म का गाढ़ापन हमारे फार्मूलेशन को, एंड ऑल्सो स्वीटनेस, और इसके साथ साथ मिठास भी देती है। A syrup contain as much as 60 to 80% sucrose. एक syrup जो है वो शामिल रख सकती है ज़्यादा से ज़्यादा 60 से 80% तक sucrose को, राइट। अब हम लोग बात कर लेते हैं, सेकंड हमारा कंपोनेंट आ जाता है एंटी माइक्रोबियल प्रिजर्वेटिव्स, यानी कि एंटी माइक्रोबियल्स जो माइक्रोबियल अटैक से बचा लें, या फिर प्रिजर्वेटिव्स यानी कि हमारे अज्जा को, हमारे dosage form को बहुत देर तक जो है वो महफूज करके रखें, ठीक है, अपनी हालत में बरकरार करके रखें। Sucrose concentration of the syrup is itself antimicrobial. जो sucrose की मिकदार है syrup के अंदर वो बजाते खुद भी एंटी माइक्रोबियल होती है। क्यों? क्योंकि ये एक्सर्ट करती है बहुत बड़ा, ज़्यादा great, great osmotic pressure on microbes to draw water out of them, thus dehydrating them. वो क्या करती है, अगर हम लोग syrup के अंदर बहुत ज़्यादा sucrose की मिकदार बढ़ा देते हैं या ज़्यादा मिकदार इस्तेमाल करते हैं तो वो ऑस्मोटिक प्रेशर माइक्रोब, माइक्रोब्स के अंदर, यानी कि माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के अंदर माइक्रो ऑस्मोटिक प्रेशर को बढ़ा देती है और अंदर से सारा पानी उनका बाहर आ जाता है, टू ड्रॉ वाटर आउट, ठीक है, out of them, thus dehydrating them, जिसकी वजह से उनके अंदर डिहाइड्रेशन हो जाती है और वो किल हो जाते हैं। कॉमनली हम लोग जो प्रिजर्वेटिव्स जिनका इस्तेमाल करते हैं with their effective concentration are benzoic acid, sodium benzoate and various combination of methyl, propyl and butyl para, parabens totally about 0.1%। यानी कि अगर तो हम लोग इस्तेमाल करना चाहते हैं मिथाइल पैराबीन, प्रोपाइल पैराबीन या फिर हम लोग ब्यूटाइल पैराबीन, इनका अगर हम लोग कॉम्बिनेशन इस्तेमाल करना चाहते हैं तो सबको कुल मिलाकर हम लोग सिर्फ 0.1% हम इसका इस्तेमाल करते हैं। क्लियर हो गया। यहाँ पर ये जो इनके कॉन्सेंट्रेशंस हैं या फिर ये कौन-कौन से हम लोग इस्तेमाल करते हैं प्रिजर्वेटिव्स, ये आपका एज आ एमसीक्यू के तौर पर आ सकते हैं, राइट। नेक्स्ट वन आप लोग कहते हो flavourants. Flavourants यानी कि खुशबू देने वाले या जायका देने वाले अज्जा कौन-कौन से होते हैं। आप कहते हो मोस्ट syrups आर फ्लेवर्ड, ज़्यादातर हमारे syrups जो होती हैं वो फ्लेवर्ड होती हैं विद सिंथेटिक flavourants यानी कि मसनूई जायका देने वाली चीज़ों से, या फिर naturally occurring materials to render the syrup pleasant tasting, कि वो बना देती है syrup को प्लेजेंट खुशगवार जायके वाली। सच एज हम लोग वॉलेटाइल ऑयल्स का इस्तेमाल करते हैं लाइक वैनिलिन, वेनिला का हम लोग इस्तेमाल करते हैं, राइट। फिर हम लोग बात कर लेते हैं कलरेंट्स की, यानी कि ऐसी अज्जा जो कि हमारे syrups को रंग देती है, ठीक है। अब रंग का ताल्लुक आपके फ्लेवर से होता है, ठीक है, क्योंकि ऐसा नहीं होता कि अगर आप लोगों ने फ्लेवर दिया है उसको मिंट का यानी पुदीने का और आप लोग उसे कलर दे दोगे येलो या चॉकलेट कलर दे दोगे तो ये चीज़ मैच नहीं करती। आप लोग कहते हो कलरेंट्स का ताल्लुक आपके फ्लेवर, flavourants के साथ होता है। अगर आप लोग चॉकलेट फ्लेवर दे रहे हो तो आप लोग कलर भी उसको ब्राउन दोगे, अगर आप लोग ऑरेंज फ्लेवर दे रहे हो तो उसको कलर भी ऑरेंज दोगे, अगर आप लोग फ्लेवर लेमन का दे रहे हो तो आप लोग कलर उसको येलो दोगे, right. To enhance the appeal of the, uh, syrup a coloring agent is generally used. आप लोग बढ़ाने के लिए syrup की अपीयरेंस को यानी कि मीन बज़ाहिरी सूरत को बढ़ाने के लिए coloring agent को अमूमन इस्तेमाल करते हो which correlates with the flavouring employed, जिसका ताल्लुक जो होता है वो आपके फ्लेवरिंग, फ्लेवरेंट से होते हैं एम्प्लॉयड जिसको इस्तेमाल किया जा रहा है। That is green with mint, यानी कि अगर आप पुदीने का फ्लेवर दे रहे हो तो सब्ज रंग दोगे, ब्राउन विद चॉकलेट एटसेट्रा, ठीक है। अगर आप लोग चॉकलेट फ्लेवर दे रहे हो तो ब्राउन कलर दोगे। The colours used should be, इनके अपने प्रॉपर्टीज हैं कि कलर जो हैं वो वाटर सोलुबल होने चाहिए, पानी में हल होने वाले होने चाहिए, नॉन रिएक्टिव हो यानी कि आपके दूसरे कंपोनेंट के साथ रिएक्ट ना करें, और colour stable at pH range यानी कि जो भी आपके syrup की पीएच रेंज है उसके साथ वो स्टेबल रहे, बरकरार रहे, ठीक है। एंड अंडर लाइट इंटेंसिटी, और लाइट में भी वो मीन लाइट की जितनी भी शिद्दत है उसके अंदर भी वो अपनी हालत को बरकरार रखे, स्टेबल रहे, ये ना हो कि ज़्यादा लाइट पड़ने पर वो अनस्टेबल हो जाए और अपने हमारे dosage form को ख़राब कर दे, राइट। लास्ट में आप लोग बात कर लेते हो मिसलेनियस की यानी कि दीगर अज्जा की। इसके अंदर स्पेशल सॉल्वेंट्स आ जाते हैं, सोलुबलाइजिंग एजेंट आ जाते हैं यानी कि हल करने वाले एजेंट्स, थिकनर्स आ जाते हैं यानी कि गाढ़ा करने वाले एजेंट्स, ठीक है, एंड स्टेबलाइजर्स यानी कि हमारे अज्जा को बरकरार रखने वाले एजेंट्स, ठीक हो गया।
Are used according to the formulation needs, यानी कि हमारी ज़रूरत के मुताबिक हम लोग इन चीज़ों को ऐड कर देंगे, राइट। लास्ट में हमारे पास आ जाता है methods of preparation of syrups. आप इनके मेथड्स, पूरे पूरे मेथड्स आप लोगों की बुक के अंदर या आपके कोर्स में शामिल नहीं हैं, आप लोग सिर्फ सिर्फ इनका नाम याद रखोगे, यानी कि आप लोग सॉल्यूशंस तैयार करते हो या syrups तैयार करते हो with the aid of heat, यानी कि एड यानी मदद, हीट की मदद से आप लोग सॉल्यूशन तैयार करते हो, या फिर आप लोग सॉल्यूशन तैयार करते हो बाय एजिटेशन। एजिटेशन यानी कि हिलाना, यानी कि अगर आप लोग ऐसे ऐसे घुमाते हो, ठीक है, आप लोगों ने बर्तन में डालकर और उसको ऐसे कर करके आप लोग हिला रहे हो, जैसे हम लोग चाय ठंडी करने के लिए बर्तन हिलाते हैं, तो आप लोग कहते हो सॉल्यूशंस बाय एजिटेशन, आप लोग एजिटेशन हिलाने से आप लोग मिक्स कर लेते हो विदाउट एड ऑफ हीट, यानी कि गर्माइश या हीट की मदद के बगैर, ठीक है। या फिर आप, या फिर आप लोग स्पून के साथ भी मिक्स कर सकते हो, स्टीरर के साथ भी मिक्स कर सकते हो, लेकिन आपने हीट का इस्तेमाल नहीं करना, सिर्फ आपने एजिटेशन करनी है। फिर addition of sucrose to medicated liquid, या फिर आप लोग sucrose को आप लोग शामिल कर देते हो medicated लिक्विड के साथ, ठीक है, यानी कि आपका जो भी medicated लिक्विड है उसके अंदर आप लोग चीनी डाल देते हो या sucrose डाल देते हो। और लास्ट वन परकोलेशन आ जाता है। Percolation is the technique of extraction, ठीक है, परकोलेशन जो है वो अर्क निकालने का एक अमल है और इसको हम लोग फार्माकोग्नोजी के अंदर डिटेल में पढ़ेंगे। इसका लिंक जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, जब हम लोग एक्सट्रैक्शन को कंप्लीट कर लेंगे इंशाल्लाह, आप लोग वहाँ से देख सकते हो परकोलेशन को। वैसे ये it is a technique of the extraction, ठीक है, निचोड़ निकालना या अर्क निकालने का एक तरीका है। लास्ट में आपके पास Storage आ जाती है कि हम लोग उसको महफूज कैसे करते हैं। हम उसे महफूज करते हैं stored in a well closed container, यानी कि एक बंद हुए हुए बंद और मुकम्मल तौर पर बंद कंटेनर के अंदर, एंड एट अ टेम्परेचर, और उसको दर्जा हरारत देते हैं not exceeding 30 degree centigrade, जो कि 30 डिग्री सेंटीग्रेड से बढ़ा हुआ ना हो, राइट। आज का लेक्चर यहीं तक ही, हम लोगों ने syrup को मुकम्मल तौर पर कंप्लीट कर लिया। I hope कि आज का लेक्चर आप लोगों को समझ में आया होगा। अगर आप लोगों को समझ में आया है then kindly like this video, और अगर आपको कोई भी क्वेश्चन हो तो आप लोग मुझसे कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन कर सकते हैं। अब तक के लिए इतना ही। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।